तो हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, कैसे आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज की क्लास शुरू करते हैं और लास्ट क्लास का आपने रिवीजन कर लिया होगा कि कैसे कैसे लास्ट क्लास आपकी रही है। तो लास्ट क्लास में हम पढ़ रहे थे आंदोलन का थर्ड पार्ट, जहाँ पे हम पढ़ रहे थे सामाजिक सुधार आंदोलन, बाकी पृथक राज्य आंदोलन और स्वतंत्रता संग्राम वाले आंदोलन ऑलरेडी हम कंप्लीट कर चुके हैं। और सामाजिक सुधार आंदोलन में भी अगर हमने पढ़ा होगा तो हमने समाज को सुधारने के लिए शराब विरोधी आंदोलन कंप्लीट कर लिए थे कि शराब विरोधी आंदोलन क्या क्या हुए। आज वहीं से आगे बढ़ेंगे, बट एज यू नो, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हम लोग क्या करेंगे, हम्म, मैंने आपको कहा था कि हम लोग, वेट ए मिनट, हाँ मैंने आपको कहा था कि हम लोग पढ़ेंगे करंट अफेयर क्लास से थोड़ा सा पहले 10-15 मिनट करंट अफेयर पे चर्चा होगी, जिससे आपको करंट अफेयर की अलग से क्ला-, क्लास की नीड नहीं होगी और आपका करंट अफेयर भी कंप्लीट हो जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप लोग ये भी डिमांड कर रहे थे कि क्लास थोड़ी लंबी करनी है तो करंट अफेयर हो जाएगा तो क्लास खुद ही लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो आज शुरू करते हैं। देखो <clears throat> तो करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन आपके पास ये रहा आपकी स्क्रीन पर, और करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं। यह है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम, ठीक है, ध्यान रखिएगा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की बात हो रही है। खेलो इंडिया यूथ गेम अलग है और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम अलग है। तो क्वेश्चन आएगा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023, ये कौन सा एडिशन है इसका? ये थर्ड एडिशन है। तो पहली बार कब हुए होंगे? 2020 में हुए होंगे, 2020 में हुए होंगे, क्योंकि जब 2023 में ये तीसरी बार हुए तो इसका मतलब पहली बार 2020 में हुए होंगे। इस बार खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम कहाँ हुआ था? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम इस बार यूपी में कराया गया था। यूपी के 4 शहरों का चयन किया गया था खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के लिए। और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में जो एज लिमिट थी, आयु वर्ग था कि कौन सी आयु के लोग बच्चे खेलेंगे इसमें, तो वैसे भी यूनिवर्सिटी में 18 और 25 साल तक के ही बच्चे पढ़ते हैं। तो इस बार का जो 2023 का खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम था उसमें 18 से लेकर 25 वर्ष के बच्चों के लिए वो था। जब कोई भी गेम होता है उसका मस्कट बनाया गया था, तो इसका मस्कट का नाम क्या था? इसके मस्कट का नाम था जीतू। और जीतू कौन है? तो जीतू एक बारहसिंगा का नाम है, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आएगा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम कौन सा एडिशन था, आप बताओगे थर्ड। आप बोलोगे कहाँ हो रहा था, तो आप बताओगे यूपी में हो रहा था। इसका शुभंकर क्या था? इसका शुभंकर का नाम था जीतू। और जीतू है क्या? तो जीतू रियलिटी में क्या था? एक बारहसिंगा था। इसके बाद इसका उद्घाटन कहाँ हुआ था? अगर ये क्वेश्चन आएगा तो उद्घाटन इसका लखनऊ में किया गया था। और इसका समापन क्लोजिंग सेरेमनी जो थी वो वाराणसी में थी, ठीक है। उत्तराखंड के पेपरों के लिए अगर हमें थोड़ा बहुत करंट अफेयर पढ़ना है तो हम इन चीज़ों पे बात करेंगे। आने वाले समय में एक सेपरेट वीडियो आएगी जिसमें हम उत्तराखंड का करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, या सेंटर का करंट अफेयर, इसको थोड़ा देख लीजिएगा। लास्ट क्लास में मैंने करंट अफेयर की बातें आपको बताई थी।
तो शुभंकर जीतू है बारासिंगा, उद्घाटन और समापन। अब भाई खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम हुआ तो कोई ना कोई तो जीता होगा इसमें, कोई ना कोई यूनिवर्सिटी तो टॉप पे रही होगी। तो इसमें जो पहली रैंक पाई थी वो पाई थी पंजाब यूनिवर्सिटी ने, सेकंड रैंक पाई थी गुरु नानक यूनिवर्सिटी जो कि चंडीगढ़, ओ हाँ गुरु नानक यूनिवर्सिटी जो कि चंडीगढ़ की है, और तीसरी रैंक इसमें पाई थी जैन यूनिवर्सिटी ने। तो अगर क्वेश्चन आएगा कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में पहले नंबर पे कौन सी यूनिवर्सिटी आई थी, तो पंजाब यूनिवर्सिटी, सेकंड रैंक आई थी Guru Nanak university and third rank आई थी जैन यूनिवर्सिटी की। तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में जो इंपॉर्टेंट बन सकता है वो यही बन सकता है कि इसका शुभंकर क्या था, और मैक्सिमम बनेगा तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि टॉप पे कौन आया था, पंजाब। तो आप इन फैक्ट को याद कर लीजिएगा। बाकी जो हमारा टॉपिक चल रहा है उत्तराखंड में वो कंटिन्यूअसली चलेगा। मैंने आपको बताया था एक करंट अफेयर की नोटबुक बना लीजिएगा। आज से जो भी वीडियो आएगी तो लगभग मैक्सिमम हर एक वीडियो में आपको स्टार्टिंग में कुछ करंट अफेयर डिस्कस करवाया जाएगा आपको, ठीक है। आगे बढ़े तो एक और करंट अफेयर का क्वेश्चन ये भी लिख लीजिएगा। विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप, इस बार बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुई थी वर्ल्ड की, बट किसकी थी, महिलाओं की। तो जो महिलाओं की बॉक्सिंग चैंपियनशिप थी उसको भी आयोजन करने का मौका मिला था भारत को। तो इस बार वो भारत में हुआ था इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दिल्ली में हुआ था और 2023 वाला पूछ रहे हैं। तो महिला बॉक्सिंग इस बार कहाँ हुई थी चैंपियनशिप, महिला बॉक्सिंग की चैंपियनशिप? तो महिला बॉक्सिंग की चैंपियनशिप इस बार हुई थी दिल्ली में, ध्यान में रखिएगा। और इसके ब्रांड एम्बेसडर, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा ठीक ठाक लेवल पे पूछा जाएगा। इसका ब्रांड एम्बेसडर कौन था? तो इसकी पहली ब्रांड एम्बेसडर थी मैरी कॉम और सेकंड नंबर पे था फरहान अख्तर, ठीक है। फरहान अख्तर आपको आप जानते होंगे, भाग मिल्खा भाग फिल्म में थे ये। तो फरहान अख्तर भी इसके ब्रांड एम्बेसडर थे और मैरी कॉम तो इसकी ब्रांड एम्बेसडर थी। किसकी? विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप जो कि 2023 में दिल्ली में आयोजित किया गया। और इसकी जो शुभंकर बनाया गया था, इसके शुभंकर का नाम था वीरा, और वीरा क्या है, एक चीता है। इससे पहले आपने यूनिवर्सिटी गेम में देखा होगा शुभंकर क्या था, जीतू था, याद रखिएगा। और ये जीतू कौन है? तो ये जीतू बारह सिंगा था, ये जीतू था बारह सिंगा। और जो महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में बन रखा है शुभंकर, वो कौन है, वीरा, और वीरा क्या है, एक चीता है। तो आज की क्लास के लिए दो फैक्ट बहुत है आपके लिए, करंट अफेयर के छोटे छोटे दो फैक्ट पता चले आपको, ये पेपर में आएंगे। इसके बाद हम अपना टॉपिक पे चलते हैं। रोज ऐसी दो चार पांच क्वेश्चनों पे करंट अफेयर पे हम चर्चा करने वाले, जिससे आपका करंट अफेयर चर्चाओं में क्या क्या चल रहा है वो चीज़ें भी पता लगती रहेगी, ठीक है। बाकी उत्तराखंड का करंट अफेयर में एक स्पेशल उसके लिए क्लास लाऊंगा, वो आप पढ़ लीजिएगा। होपफुली आपने उतार दिया होगा, डिलीट कर देते हैं, ये भी उतार दिया होगा, डिलीट कर देते हैं। अब <clears throat> आगे बढ़े तो आज की उत्तराखंड की क्लास को हम शुरू करते हैं। तो उत्तराखंड में हम पढ़ रहे थे सामाजिक सुधार आंदोलन, और सामाजिक सुधार आंदोलनों में हमको क्या पढ़ना है, एक आंदोलन हम पढ़ चुके हैं नशा वाला, नशा विरोधी आंदोलन। अब हम पढ़ेंगे कुली बेगार प्रथा।
उत्तराखंड में यह पूरे देश दुनिया में व्याप्त थी कुली बेगार। ठीक है, ऐसा नहीं बोल सकता मैं कि सिर्फ उत्तराखंड में ही व्याप्त थी कुली बेगार, पूरी देश और दुनिया में व्याप्त थी। कुली बेगार का मतलब सिर्फ और सिर्फ यही है कि राजा महाराजाओं द्वारा या अंग्रेजों के द्वारा जो हमारे जिनके हम गुलाम थे, फ्री में काम करवाया जाना। वर्तमान में भी आप भी तो एक नौकर बनना चाह रहे हैं या हम भी एक नौकर बनना चाह रहे हैं, और हम कैसा नौकर बनना चाह रहे हैं? सरकारी नौकर बनना चाह रहे हैं। तो सरकारी नौकर बनने में कोई आफत नहीं आ रही, ठीक है, मगर उस समय भी नौकर कर, नौकर बनते थे, मगर उन नौकरों को सैलरी नहीं मिलती थी, इसलिए उसे कुली बेगार बोल दिया जाता था। ठीक है, तो क्या है इसको समझते हैं। फ्री में जो काम करवाया जा रहा था वही कुली बेगार है। तो आज इस कुली बेगार को समझने की कोशिश करेंगे। हेडिंग डालो कुली बेगार प्रथा। कुली बेगार प्रथा को पढ़ने के लिए कोशिश में सबसे पहले हमको यह पता होना चाहिए कि ये कुली बेगार है क्या। तो कुली बेगार मैं आपको समझा चुका हूं कुली बेगार क्या थी, फ्री में काम करवाया जाना वही कुली बेगार थी। ओके, फिर क्वेश्चन आएगा आपके पास, पहला क्वेश्चन ये कि कुली बेगार प्रथा कितने प्रकार की है। भाई पॉइंट बनेगा कुली बेगार प्रथा कितने प्रकार की है या कितने प्रकार की थी। तो दो क्वेश्चन आएंगे। अगर क्वेश्चन आएगा कुली बेगार पर कितने प्रकार की थी, तो कुली बेगार प्रथा तीन प्रकार की थी। आप नॉर्मल तीन प्रकार बोलोगे, वन टू थ्री। क्वेश्चन आएगा कुली बेगार प्रथा प्रारंभिक रूप से कितने प्रकार की थी, कि स्टार्टिंग में कुली बेगार प्रथा रियलिटीज में कितने प्रकार की थी, तो स्टार्टिंग में कुली बेगार प्रथा चार प्रकार की थी। जबरदस्ती क्वेश्चन आएगा कुली बेगार प्रथा प्रारंभिक रूप से कितने प्रकार की थी, तो चार प्रकार की थी। पर कुली बेगार प्रथा कितने प्रकार की थी, नॉर्मल क्वेश्चन आएगा तो हम बोलेंगे तीन प्रकार की थी। मेनली कुली बेगार प्रथा तीन ही प्रकार की थी, एक चौथा प्रकार भी था उसका जो बहुत पहले ही समाप्त हो चुका था। ठीक है, एक क्वेश्चन तो समझ में आया, दो क्वेश्चन समझ में आया। अगला क्वेश्चन, वो तीन चार प्रकार कौन कौन से, तो पहला है कुली उतार। कुली उतार कुली बेगार को समझाने के लिए मैं इधर बोर्ड पे समझाता हूं आपको, ध्यान से सुने। अभी भी एक बार सुन लीजिएगा, अगर आप सुनेंगे तो याद करने में दिक्कत नहीं होगी। ओके, अभी भी क्या होता है, जो हमारे पहाड़ है, जो हमारा गांव है, आपका तो पता नहीं, पर जो मेरा पर्सनली गांव है, तो हमारे गांव पहाड़ों पे बसे हुए, हमारे गांव पहाड़ों पे बसे हुए। और पहाड़ों में हमेशा क्या होती है, मैक्सिमम पहाड़ों के नीचे तक ही मैदानी भागों में रोड होती है। ठीक है, अभी तो बहुत सारे गांव ऐसे है कि रोड गांव गांव में चले गई है, तो कई बार ऐसा देखने के लिए रोड ऊपर होती है और गांव नीचे होता है। बट नॉर्मली हम पहाड़ों में रहते तो पहाड़ों में रोड पहले थी नहीं, तो नीचे नीचे नदियों नदियों तक रोड होती थी।
अब अंग्रेज अधिकारी गांव में आता था, तो अंग्रेज अधिकारी यहां तक तो बैलगाड़ी में आ जाता था। अब अंग्रेज अधिकारी अपने साथ सामान सुमान ला रहा है, तो उसके सामान को गांव में कौन ढोएगा, आप ही बताओ। तो अंग्रेज अधिकारियों का सामान ढोने के लिए हम पहाड़ों से नीचे उतरकर अंग्रेज अधिकारी का सामान ढोने आते थे सड़कों में, और फिर वापस गांव में जाते थे। मुझे अभी भी याद है, आपने अपने गांव में ऐसे किया है नहीं किया है भगवान मालिक, मगर जब हमारे पिताजी जॉब पे थे तो हमारे पिताजी या पापा हमारे जब आते थे छुट्टी, तो वो सड़कों में ही आते थे, अपने साथ बहुत सामान लेके आते थे। तो गाड़ी में सड़क में उतर के यहाँ पे बैग वगैरह ले, लेके आते थे। और हमारा गांव पैदल था दो तीन किलोमीटर दूर, तो हम गाँव से दोनों भाई आते थे नीचे सामान लेने के लिए, तीन तीन भाई, हम तीनों भाई आते थे सामान लेने के लिए नीचे, कि पापा छुट्टी आ रहे तो पापा सामान लेके आए थे, तो उनका सामान ढोने के लिए हम पहले वेट कर रहे होते थे गाड़ी के आने से पहले सड़क में, स्टेशन में। तो ऐसे ही अंग्रेज अधिकारी सड़क तक तो आ जाता था बैलगाड़ी से, अब गांव में उसका सामान कौन ढोएगा? तो गांव वाले नीचे सड़कों में उतर कर उसका सामान ढोते थे, उसी को बोला जाता है कुली उतार। तो हल्का फुल्का समझ में आया होगा कुली उतार, कि जब गांव वाले नीचे सड़कों में उतर के अंग्रेजों का सामान ढोते थे, फर्स्ट वन इज कुली उतार। यहां से ना एक पेपर में आ भी चुका कुली बरदायस, बीपीडीओ के पेपर में, तो ध्यान रखें। दूसरा था कुली बेगार। सर कुली बेगार क्या होता है मेनली? बेगार का तो मतलब ही क्या होता है कि फ्री में किसी का काम करना बिना मजदूरी के। अब ये अंग्रेज अधिकारी <clears throat> जो ये अंग्रेज अधिकारी है, ये अंग्रेज अधिकारी है, ये रोड से गांव तो पहुंच चुका है, पहाड़ों में पहुंच तो चुका है। अब उसे टैक्स कलेक्ट करने के लिए इस पहाड़ से, मतलब एक गांव से दूसरे गांव जाना है, दूसरे गांव से तीसरे गांव जाना है, तीसरे गांव से चौथे गांव जाना है। पहाड़ों में हमारे गांव होते हैं। अब एक गांव से दूसरे गांव जब ये घूमेगा तो गांव गांव में उसका सामान कौन ढोएगा? हमारे गांव से दूसरे गांव गया तो हमारे लोग के गांव के लोग उसका सामान लेके दूसरे गांव में पहुंचा चुके हैं। अब जहां से दूसरे गांव के लोगों की जिम्मेदारी होगी, वहां से आगे जाकर तो दूसरे गांव के लोग उसका सामान ढोएंगे, उसके पीछे आगे जाएंगे, है कि नहीं है? तो जब अंग्रेज अधिकारी गांव में पहुंच जाएगा तो एक गांव से दूसरे गांव जाने के लिए उसका जो सामान ढोया जाएगा उस प्रथा को बोला जाएगा कुली बेगार। दोबारा से समझ लो, जब गांव वाले सड़कों में उतर के उसका सामान ढो रहे थे कुली उतार, और जब गांव वाले एक गांव से दूसरे गांव उसका सामान पहुंचा रहे तो कुली बेगार। ठीक है, ये समझ में आया। अब गांव में अंग्रेज आया, आ गया, तुमने इसे कुली उतार बोल दिया, एक गांव से दूसरे गांव घूमा, तुमने इसे कुली बेगार बोल दिया। अब यहां पे सपोज करो रात हो गई गांव में, तो रात को रुकेगा गांव, गांव में रुकेगा, बेसिकली सी बात है। अब अंग्रेज अधिकारी रात हो गई, उसको गांव में रुक गया, तो गांव में रुकने के लिए उसके खाने पीने की व्यवस्था करनी है कि नहीं करनी है? वो घर से थोड़ा ना लेके आएगा सिलेंडर किचन अपने लिए, या होटल में थोड़ा ना खाएगा, या पैसा थोड़ा ना देगा। हम तो गुलाम थे, डरते थे उनको देख के। तो जब अंग्रेज अधिकारी रात्रि के समय गांव में रुकते थे या गांव में विश्राम करते थे तो उनके लिए खाने पीने की व्यवस्था कराई जाती थी, उसी को बोला जाता था कुली बरदायस। अंग्रेज अधिकारी के लिए भोजन सामग्री उपलब्ध कराना इस कुली बरदायस। और आप पुराने पेपर सॉल्व आउट कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में आ चुका है।
अंग्रेज अधिकारियों के लिए खाने पीने की व्यवस्था अवेलेबल करवाना क्या कहलाता था? कुली बर्दाश्त। तो समझ में आ गया होगा, मुझे पता है, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप यहां से उतार लीजिएगा। कुली उतार क्या है? जब गांव वाले सड़कों पर उतरकर अंग्रेजों का सामान ढोते थे, इसे कुली उतार। पहले मैंने समझाया, आप इसे उतार सकते हैं। जब अंग्रेज अधिकारी पैदल भ्रमण पे जाते थे या बिना मजदूरी के गांव वाले उनका सामान ढोते थे, मतलब एक गांव से दूसरे गांव जब बिना मजदूरी का उनका सामान ढोया जाता था, उस प्रथा को कुली बेगार के नाम से जाना जाता है, हमने लिख दिया है। और कुली बर्दाश्त क्या है? अंग्रेज अधिकारियों के लिए तो खाद्य सामग्री उपलब्ध कराना, वो गांव में रुकेगा तो खाने पीने की सामग्री उपलब्ध कराना इस कुली बर्दाश्त। ये ऑलरेडी उत्तराखंड के पुराने पेपर आप सॉल्व आउट करेंगे तो ये एग्जाम में आ भी चुका है कि व्हाट इज कुली बर्दाश्त, ठीक है, ओके। आगे बढ़ेंगे तो जो मैंने कहा था स्टार्टिंग की क्लास में कि प्रारंभिक रूप से चार है, नॉर्मली तो यही तीन प्रकार के कुली बेगार पड़ता है। तो एक कुली बेगार पहले से थी हमारे समाज में व्याप्त, जिसका नाम है चौथे नंबर की हलक बेगार। तो हलक बेगार का संबंध किससे? डाक से संबंध है हलक बेगार का, और ये अंग्रेजों ने अठारह सौ इक्यानवे में ही समाप्त कर दिया था। तो क्वेश्चन आएगा वो हलक बेगार कब, नॉर्मल कुली बेगार प्रथा तो कब बंद होगी? 1921 में उत्तरायणी मेले में सब लोगों ने पढ़ा है। मगर क्वेश्चन आएगा हलक बेगार कब समाप्त हुई थी? तो हलक बेगार तो उन्नीस अठारह सौ इक्यानवे में ही समाप्त हो गए थे। इसलिए हम बोलते हैं कि प्रारंभिक रूप से तो चार थे, बट नेचुरली वो तीन ही थे, क्योंकि हलक बेगार ऑलरेडी पहले ही खत्म हो चुका था। और हलक बेगार खत्म कब हुआ भाई? अठारह सौ इक्यानवे में हो गया। और हलक बेगार का संबंध किससे है? तो डाक प्रथा से। तो आज की क्लास शुरू हो चुकी है, जहां पे हमने कुली बेगार प्रथा को समझा कि कुली बेगार प्रथा बेसिकली कितने प्रकार की थी। तीन प्रकार की कुली बेगार प्रथा है, कुली उतार, कुली बेगार, कुली बर्दाश्त। तीनों में क्या क्या होता है वो मैंने बता दिया। एक लास्ट वन कुली ओ हलक बेगार भी होता था, और हलक बेगार का संबंध डाक से होता था, ठीक है। डाक का मतलब क्या है कि पहले जो अंग्रेज अधिकारी है अपने अपने <clears throat> रेसिडेंटल एरिया मतलब अपने अपने हेडक्वार्टर से पहाड़ों में जाते ही नहीं थे, वो डाक से ही पहाड़ों में मैसेज पहुंचा देते थे कि भाई टैक्स ले आना या ये कर देना वो कर देना। मगर गांव वाले उनके डाक को देख के डरते नहीं थे और उनके डाक से इतना इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जैसे अभी मैं ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ, ऑनलाइन भी ज्ञान देता हूँ, समझाता हूँ कि पढ़ लो, रिवीजन कर लो, ये कर लो, मगर तुम सुनते नहीं हो। बट अगर मैं तुम्हें ऑफलाइन क्लास में पढ़ाता, तुम मेरे पास पढ़ने के लिए आते तो तुम्हें मार पड़ती, तो तुम इसे याद कर लेते। तो ऑफलाइन ज़्यादा फायदेमंद होता है ना। वैसे ऑनलाइन कितना भी ग्रो कर ले इंसान, पर ऑफलाइन कभी बंद नहीं होगा। ऐसी ये डाक द्वारा कितना भी बड़े अच्छे रूल बना ले, कितने भी गंदे रूल बना ले, गांव वाले उस डाक वाले रूल की वैल्यू नहीं करते थे, डरते ही नहीं थे। तब अंग्रेजों ने खुद ही गांव गांव में जाना शुरू कर दिया, तो उन्होंने हलक बेगार को समाप्त कर दिया। तो हलक बेगार क्या है, कब समाप्त हुई, हलक बेगार का संबंध किससे है, होपफुली ये सारी बातें आपकी क्लियर हुई होगी, मुझे ऐसा लगता है।
तो कुली बेगार प्रथा शुरू हो चुका है, कुली बेगार आपने समझ लिया है, कुली बेगार के प्रकार आपने समझ लिए, प्रारंभिक रूप से कितना था और बाद बाद में कुली बेगार कितना था वो भी समझ लिया। नॉर्मली हलक बेगार कब समाप्त हुआ? अठारह सौ इक्यानवे में, और कुली बेगार प्रथा पूर्ण रूप से समाप्त कब हुई? 1921 में। अब हम 1921 तक इसको बंद कैसे हुआ है, कैसे कैसे इसका आंदोलन हुआ है, कैसे कैसे इसका विरोध हुआ है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। एज यू नो, इतना बड़ा आंदोलन हुआ है, इतना बड़ा ड्रामा हुआ है, ये जो प्रथाएं हैं ये एकदम से तो बंद नहीं हुई, इसके लिए बहुत आंदोलन करने पड़े हैं और क्या क्या आंदोलन हुए वो समझते हैं, ठीक है। तो ये तो हमने कुली बेगार के प्रकार थे। <clears throat> दूसरी हेडिंग होगी आपके कुली बेगार के नाम। कुली बेगार प्रथा को और किस किस के नाम से जाना गया है और किस किस व्यक्ति ने इसके लिए क्या क्या बोला है। पहला पॉइंट है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने कुली बेगार प्रथा के लिए एक शब्द बोला है और वो बोला है रक्तहीन क्रांति। क्या बोला है? रक्तहीन क्रांति। तो कुली बेगार प्रथा को रक्तहीन क्रांति किसने कहा है, ऐसा क्वेश्चन आएगा। तो कुली बेगार प्रथा को रक्तहीन क्रांति बोला था महात्मा गांधी ने। रक्तहीन क्रांति क्यों बोला था? रक्त मतलब खून, अहीन मतलब बिना खून के। अभी तक आपने इतने आंदोलन पढ़े, मैंने तुम्हें आंदोलन पढ़ा लिए, स्वतंत्रता संग्राम वाले भी और पृथक राज्य वाले भी। हमने जब जब पुलिस वालों के खिलाफ या जब जब अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन करने की कोशिश करी है, अंग्रेजों ने हम पे गोली चला दी थी, तो खून खराबा होता था। बट ये कुली बेगार जो आंदोलन है ना, इसमें हमने आंदोलन भी किया, अरे आंदोलन सक्सेसफुल भी हुआ, और अंग्रेजों ने गोली भी नहीं चलाई और कोई मरा भी नहीं। अंग्रेजों ने गोली भी नहीं चलाई, कोई मरा भी नहीं, और हमारा आंदोलन सक्सेसफुल भी हो गया। इसीलिए इस आंदोलन को रक्तहीन क्रांति बोला जाता है, बिना रक्त की क्रांति बोला जाता है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, पेपर में आएगा कि महात्मा गांधी ने कुली बेगार प्रथा को क्या कहा है, तो आप बोलोगे रक्तहीन क्रांति। ओके, ठीक है। दूसरा फैक्ट है और दूसरा नाम आता है आपके पास स्वामी सत्यदेव। दूसरा नाम आता है आपके पास स्वामी सत्यदेव। स्वामी सत्यदेव जी ने भी कुली बेगार प्रथा के लिए एक स्टेटमेंट दिया है और इन्होंने इसको बोला है असहयोग, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को बोलते हैं असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन की पहली ईंट, असहयोग आंदोलन की पहली ईंट। तो असहयोग आंदोलन की पहली ईंट किस आंदोलन को कहा जाता है? तो कुली बेगार प्रथा के विरोध को ही असहयोग आंदोलन की पहली ईंट कहा जाता है। और इसको पहली ईंट किसने कहा था? यह स्वामी सत्यदेव ने कहा था। क्योंकि असहयोग आंदोलन क्या है? सहयोग, और उसके आगे आ लगा दिया गया है तो असहयोग, नॉन कॉपरेशन, तुम उतार लीजिएगा इसे।
असहयोग का मतलब क्या है कि मतलब अंग्रेजों का सहयोग नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए सहयोग नहीं करेंगे, तो वही तो होगा असहयोग। और इसमें भी तो हम सहयोग नहीं कर रहे थे, जब हमने इस प्रथा का विरोध किया तो अभी हम अंग्रेजों का सहयोग तो कर रहे हैं, उनका सामान वामान ढो रहे तो उनकी हेल्प तो कर रहे हैं। तो असहयोग आंदोलन क्या हो गया कि किसी का भी हेल्प नहीं करना, अंग्रेजों का हेल्प नहीं करना, क्योंकि अंग्रेजों का हेल्प भी करते हैं, मारते भी हमें को है, लूटते भी हम ही को है, तो उनकी मदद ही क्यों करें हम। तो असहयोग आंदोलन क्या था कि उनका सहयोग नहीं करना, और उसी असहयोग आंदोलन की पहली ईंट कहा जाता है किसको, कुली बेगार प्रथा को, यह ध्यान में रखिएगा। अगला नाम आता आपके पास, वो नाम आता तारा दत्त गैरोला। तारा दत्त गैरोला जी ने कुली बेगार प्रथा के लिए एक स्टेटमेंट बोला है, और इन्होंने बोला है कि कुली बेगार जो है वो सभ्य समाज के लिए एक कलंक है। तो सभ्य समाज के लिए कलंक, तो कुली बेगार प्रथा को सभ्य समाज के लिए कलंक किसने बताया है? तो कुली बेगार प्रथा <clears throat> सभ्य समाज के लिए कलंक तारादत्त गैरोला जी ने बताया है कि ये जो कुली बेगार प्रथा है ना, ये समाज के लिए, मतलब सभ्य समाज बोले तो पढ़े लिखे समाज के लिए, अच्छे समाज के लिए, तो ये कलंक ही है। तुम फ्री फ्री में गरीबों से, मजदूरों से काम करवा रहे हो और उनकी मजदूरी नहीं दे रहे हो उनको, तो ये गलती है। तो सभ्य समाज के लिए कहीं ना कहीं कलंक बताया, और किसने बताया? तारादत्त गैरोला जी ने बताया सभ्य समाज के लिए कलंक। एक नाम आता है विश्व का इतिहास तुमने पढ़ा होगा, जिसका नाम है कार्ल मार्क्स। ठीक है, मेरी स्कूल में, सॉरी कॉलेज में मेरी बीए थी, तो कॉलेज के बीए में भी हमने पढ़ा होगा कार्ल मार्क्स। ठीक है, तो वहां पे रूसो, कार्ल मार्क्स ऐसे नाम सुनने के लिए मिले होंगे आपको। तो ये कुली बेगार प्रथा सिर्फ उत्तराखंड में नहीं, पूरे देश दुनिया में व्याप्त थी, क्योंकि यार राजा महाराजा जहां भी रहे होंगे, अगर वो जनता से काम करवाते रहे होंगे तो कौन सी सैलरी देते होंगे, बिना पैसों का ही तो काम करवा रहे थे। वही कुली बेगार हो गया कि बिना मजदूरी के तुम काम करवा रहे हो, कुली बेगार। तो पूरी देश दुनिया में व्याप्त थी। तो कार्ल मार्क्स ने ये एक इस पे स्टेटमेंट दिया था, अपने यहाँ दिया होगा, ठीक है। तो उनका ये था कि जो कुली बेगार प्रथा है ना, ये अतिरिक्त श्रम की चोरी है, अतिरिक्त श्रम की चोरी। अतिरिक्त श्रम की चोरी मतलब समझे तुम, अतिरिक्त मतलब एक्स्ट्रा, अश्रम मतलब मेहनत, श्रमिक, श्रमिक शब्द बनाए से एक प्रत्यय जोड़ के, ठीक है। तो अतिरिक्त श्रम की चोरी मतलब अतिरिक्त मेहनत की चोरी या अतिरिक्त कार्य की चोरी। देखो मैंने आज छह घंटे काम किया, मुझको इसकी सैलरी मिली, कल भी मैं छह घंटे काम करूंगा, मुझे उसकी सैलरी मिलेगी, ठीक है। टोटल मेरे पास अठारह घंटे का काम है। अब मैं एक दिन में छह घंटे का काम करता हूं तो मुझे तीन दिन लगेंगे इस काम को करने के लिए। मैं पहले दिन काम पे गया, मुझे बेसिकली छह घंटे का काम करना चाहिए था, दूसरे दिन जाऊंगा फिर छह घंटे का करना चाहिए था, तीसरे दिन जाऊंगा फिर छह घंटे का करना चाहिए था। मेरे मालिक ने मुझसे पहले दिन कितना काम करा दिया, दस घंटे का काम करा दिया, जबकि मुझे अकॉर्डिंग टू रूल पहले दिन कितने घंटे का काम करना चाहिए था, छह, उसने दस घंटे का काम करा दिया। अगले दिन भी उसने क्या करा मुझे, <clears throat> आठ घंटे का काम करा दिया, ठीक है। तो देखो तीन दिन में खत्म होना था, छह प्लस छह प्लस छह, अठारह दिन, तीन दिन की दिहाड़ी मिलती मुझे, और उसने दो ही दिन में काम करा दिया, मुझसे एक्स्ट्रा काम करा दिया और इसका पैसा भी नहीं मिला। तो अतिरिक्त श्रम की चोरी, इसको किसने कहा था? कार्ल मार्क्स ने कहा था। कुली बेगार प्रथा को बहुत डिटेल में समझाऊंगा, और उत्तराखंड का कोई भी एग्जाम नहीं है कि जहां से इधर इन टॉपिकों से क्वेश्चन नहीं बनते। कुली बेगार प्रथा आपने भले पहले भी पढ़ी होगी, बट एक बार इसे बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा। कुली बेगार प्रथा कितने प्रकार की है, कौन कौन सी है, किसको क्या क्या कहते हैं, और कुली बेगार प्रथा को खुद लोगों ने क्या क्या कहा है, गांधी जी ने क्या कहा है, कार्ल मार्क्स ने क्या कहा है, सत्यदेव जी ने क्या कहा है, गैरोला जी ने क्या कहा है। मैंने चारों पॉइंट समझा दिया। अभी कुली बेगार में हम गए भी नहीं है, हमने कुली बेगार के नाम वाम देख लिए हैं, और कुली बेगार प्रथा को कितने प्रकार का था, ये सारा चीज़ हमने कुली बेगार प्रथा के बारे में देख लिया है। अब कुली बेगार प्रथा को क्या क्या सिस्टम है वो पढ़ने की कोशिश करते हैं। अब कुली बेगार प्रथा का विरोध होगा। अभी तो कुली बेगार प्रथा को हम नॉर्मल समझा हमने, इसका विरोध होगा तभी तो समाप्त होगी कोई भी चीज। जब तुम मेरा विरोध करोगे तभी तो मैं समाप्त हो जाऊंगा, तुम मेरा सपोर्ट करोगे तभी तो मैं फेमस हो जाऊंगा, है कि नहीं है? देखते हैं। तो क्वेश्चन आएगा, पहला पॉइंट है, पॉइंट पॉइंट करके लिखेंगे। कुली बेगार का प्रथम विरोध किसके द्वारा किया गया था? प्रथम विरोध, कुली बेगार प्रथा का पहला विरोध किसके द्वारा किया गया था? तो वहां पे एक नाम आता है सुमाड़ी के, सुमाड़ी के पंथ्या दादा, ठीक है। तो सुमाड़ी के पंथ्या दादा द्वारा कुली बेगार प्रथा का सर्वप्रथम विरोध किया गया। अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा कुली बेगार प्रथा का प्रथम विरोध किसके द्वारा किया गया था, तो सुमाड़ी के पंथ्या दादा। सुमाड़ी एक गांव है और सुमाड़ी गांव कहाँ पड़ता है आपका? पौड़ी के श्रीनगर में पड़ता है। ये सुमाड़ी के पंथ्या दादा सुमाड़ी कहाँ पड़ता है? पौड़ी गढ़वाल का श्रीनगर में पड़ता है, हमारे पौड़ी के श्रीनगर में पड़ता है। और ये सुमाड़ी गांव चर्चाओं में भी आजकल एनआईटी के चक्कर में, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी बड़े लेवल पे यहाँ पे बन रहा है। और नॉर्मल एनआईटी सुमाड़ी का बन गया था 2009 में, तो चालू हो गया है, और वर्तमान 2023 में भी यह चर्चाओं में है क्योंकि एनआईटी सुमाड़ी को बड़े लेवल पे विस्तृत किया जा रहा है। उसी सुमाड़ी गांव का एक दादा का नाम था पंथ्या दादा। उन्होंने कुली बेगार प्रथा का अपने जमाने में पहली बार विरोध किया था कि फ्री में या बेकारी का मजदूरी गलत है, किसी को तो मजदूरी कराओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम मजदूरी कर रहे हैं, हम अभी भी तो नौकरी करना चाहते हैं, सरकार की नौकरी करना चाहते हैं, मतलब सरकार का नौकर बनना चाहते हैं, तो सरकार उसके बदले में हमें क्या देगी? सैलरी देगी, पैसा देगी, फ्री में काम नहीं करवाएगी। इस पंथ्या दादा का नाम आप गूगल यूट्यूब में पढ़ोगे, यूट्यूब में देखोगे, मोदी जी ने एक बार स्पीच दिया था, धन सिंह रावत जी श्रीनगर के विधायक हैं, एक्स्ट्रा फैक्ट में लिखना होगा तो लिखिएगा। और धन सिंह रावत जी आपके उच्च शिक्षा मंत्री भी है, ठीक है, स्वास्थ्य मंत्री भी है धन सिंह रावत जी, आपके हेल्थ मिनिस्टर उत्तराखंड के। और यही धन सिंह रावत जी ना इनके प्रचार प्रसार के लिए नरेंद्र मोदी जी श्रीनगर गढ़वाल में स्पीच देने आए थे ना, तो मोदी जी का एक स्टाइल है कि जहां भी जाते ना उस वेशभूषा में ढल जाते। नॉर्थ ईस्ट जाएंगे तो उनके कपड़े पहन लेंगे, बड़ा सा टोपा पहन लेंगे। अब गढ़वाल आए थे ना तो गढ़वाल में भाषण देने लग गए मोदी जी कि सुमाड़ी के पंथिया दादा और मलेथा के माधो सिंह, दोनों जगह श्रीनगर के आसपास है और श्रीनगर का ही प्रचार करना था धन सिंह रावत का, तो उनका स्पीच देखना इसी से शुरू हुआ है कि सुमाड़ी के पंथिया दादा और मलेथा के माधो सिंह, तो मैं नमस्कार नमस्ते ऐसे। अतः गढ़वाल की लेडीज लोग, गढ़वाल के पुरुष लोगों ने कहा कि मोदी जी ने तो भाई गढ़वाली में भाषण दिया, अब की बार मोदी सरकार, ऐसा होता है। तो राजनेता एक ऐसा होता है कि लोगों को अट्रैक्ट कर पाए अपने भाषण से, तो यही काम मोदी जी ने भी किया था, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री ने। तो वापिस आते इसका नाम मोदी जी ने भी अपनी स्पीच में लिया था। तो कुली बेगार प्रथा का प्रथम विरोध किसके द्वारा किया गया था? सुमाड़ी के पंथिया द्वारा। सुमाड़ी कहां पर था? श्रीनगर में। इस सुमाड़ी का एक्स्ट्रा फैक्ट क्या है कि एनआईटी बना, एनआईटी कब बना? 2009 में, बट अभी एनआईटी चर्चा में क्योंकि उसको बड़े लेवल पे फैला रहे हैं। ओके, दूसरा दूसरा पॉइंट इसका <clears throat> कुली बेगार को, कुली बेगार को मैं के भी लिख दूंगा, ठीक है, बार बार कुली बेगार कौन लिखेगा आप इसे समझ आना। कुली बेगार को प्राचीन समय में, प्राचीन समय में मतलब कुली बेगार को ही, इसी प्रथा को प्राचीन समय में बिस्टी नाम से भी जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? बिस्टी नाम से, बिस्टी नाम से भी जाना जाता था, जाना जाता था। तो क्वेश्चन आएगा कुली बेगार प्रथा का पुराना नाम क्या है? तो कुली बेगार प्रथा का पुराना नाम क्या है? बिस्टी। तो निम्न में से कुछ पॉइंट बन जाएगा कि कुली बेगार प्रथा को किस नाम से जाना जाता था? तो प्राचीन समय में इसको बिस्टी नाम से जाना जाता था कि पहले के जमाने में जो भी चीजें बिस्टी में होती थी वही चीजें कुली बेगार प्रथा में हो रही, मतलब बिस्टी का ही मॉडर्न रूप कुली बेगार है। ओके, अगला पॉइंट, जो ये कुली बेगार थी मैं के भी लिखूंगा, कुली बेगार सामान्यतः दलित वर्ग, दलित वर्ग व गरीब जनता से करवाया जाता था। ये एक्स्ट्रा फैक्ट लिख सकते हैं आप, कभी वैसा वाले क्वेश्चन बनेंगे ना स्टेटमेंट वाले तो वहां पे काम आएगा। और दूसरा, कुली बेगार को इंपॉर्टेंट करके याद रखना, पंडितों से गोरखों ने कराया। पंडितों से किसने कराया? ब्राह्मणों से किसने कराया? गोरखों ने करवाया। इस पॉइंट को समझते, दो पॉइंट तो आप लिख लेंगे। देखो कुली बेगार प्रथा क्या था, अगर हम समझेंगे तो शायद से मैंने तो मिटा दिया है, बट मैंने जब लिखा था ये अंग्रेज, ये हमारा गांव है और यहाँ अंग्रेज लोग जब गांव सड़कों से गांव में जाएंगे तो उनका सामान ढोने के लिए हम नीचे आ रहे थे, एक गांव से दूसरे गांव ले जाने के लिए उनके लिए हम इधर से ढो रहे थे हम सामान। तो देखो जो यहाँ पे गांव है ना, गांव में सौ लोग हैं, अब पता चला कि नीचे अंग्रेज आ गया है, पर उस अंग्रेज का सामान ढोने के लिए उन सौ लोगों में से जाएगा कौन, ये बड़ी मुद्दा है। तो लोग जाते नहीं थे। अब जब लोग कौन जाएगा उसमें, तो अगर कोई लोग नहीं जाएगा तो सबको मारता था। तो अमीर अमीर लोग, समाज के गांव के बड़े बड़े लोग, अमीर अमीर लोग जिनके समाज में पावर थी, वो गरीब जनता का बोलते कि जा रे अंग्रेज का सामान लेके आ जाओ वरना वो सबको मारेगा, है कि नहीं है। तो दलित वर्ग के जो लोग थे उस समय उनका समाज में रुतबा कम था दैट टाइम, अभी तो नहीं बोलूंगा मैं, पर दैट टाइम तो जो सवर्ण वर्ग के लोग थे उन्हीं को भेजते कि जाओ तुम अंग्रेजों का सामान लेके आ जाओ। या समाज में जो कोई गरीब व्यक्ति होगा, गरीब की तब भी इज्जत नहीं थी और गरीब की अभी भी इज्जत नहीं है, तो गरीब को भेजा जाता जा अंग्रेजों का सामान ढो, अगर अंग्रेजों का सामान लोने, ढेने, ढोने नहीं जाएंगे तो सबको मारेंगे। तो अमीर वर्ग नहीं चाहता था, समझ में आ रही बात। अभी भी अमीर आदमी तैयारी नहीं करता सरकारी की नौकरी। अमिताभ बच्चन का लड़का सरकारी नौकरी तैयारी कर रहा था, शाहरुख खान का लड़का सरकारी नौकरी की तैयारी करेगा, अंबानी का लड़का सरकारी नौकरी की तैयारी करेगा। सरकारी नौकरी की तैयारी हम जैसे आप जैसे लोग तो कर रहे हैं सरकारी नौकरी की जिन्हें नीड है, जिनको पैसे की नीड है, जिनके पास पहले से अरबों खरबों रुपए, वो क्यों करेंगे। तो अमीर लोगों का पहले से ही समाज में दबदबा था तो वो नहीं जाते थे। तो यहाँ पे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बनेंगे, तो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, मैंने आपको बता दिया है कि क्या है मुद्दा है ये। दूसरा, कुली बेगार पंडितों को गोरखाओं ने करवाया। इसका मतलब क्या है, कुली बेगार प्रथा या कोई भी मजदूरी का काम या कोई भी गंदा काम गोरखा लोग, ओ सॉरी पंडित लोग या ब्राह्मण लोग उस जमाने में करते नहीं थे। ब्राह्मण लोगों को समाज में रुतबा था। अंग्रेजों के टाइम पे भी समाज में ब्राह्मणों से ज्यादा टैक्स नहीं वसूले जाते थे, ब्राह्मणों की समाज में इज्जत थी तब भी और अब भी। तो गोरखा जब यहां आए तो ब्राह्मणों ने, गोरखाओं ने ब्राह्मणों से काम करवाया। मगर गोर ब्राह्मण को कहते हैं कि ब्राह्मणों ने कहा था कि भाई हमारे पैर पूजे जाते हैं, हमसे कैसे काम करवा सकते, तो मतलब हमारे पांव छूते, वाकई में हम पंडित जी के पांव छूते जो हमारे फैमिली पंडित होते। तो गोरखाओं ने उन्हें बोला अबे भाई तेरे पांव पूजे जाते हैं और तूने मेरा जो सामान उठाना ना वो मुंडी में रख के उठाना है, चल सामान मुंडी में रख और चलता बन।
तो क्वेश्चन यहां से आता है कि पंडितों से कुली बेगार का कार्य किसने करवाया? अंग्रेजों ने कराया, चंदों ने कराया, पंवारों ने कराया, गोरखाओं ने कराया। तो पंडित वर्ग पहले इससे अनभिज्ञ था, मगर गोरखा जब आए तो गोरखाओं ने पंडितों की स्थिति को बुरी कर दिया था। अब गोरखा काल पढ़िएगा, मैंने तुम्हें हिस्ट्री में भी पढ़ाया है, और आज का कमेंट आपने यही करना है कि गोरखाओं ने ब्राह्मणों पे कर लगाया था और गोरखाओं ने ब्राह्मणों पे कौन सा कर लगाया था। ब्राह्मणों की सबसे बुरी स्थिति गोरखाओं ने करी, अदरवाइज ब्राह्मणों की स्थिति अच्छी थी समाज में, ठीक है। और गोरखाओं ने ब्राह्मणों पे कर भी लगाया था, वो तुमने कमेंट करके बताना है। और गोरखाओं ने ब्राह्मणों से कुली बेगार का काम करवाया है, वो मैं तुम्हें लिख दिया है कि क्या क्या है क्या क्या नहीं है। तो इन चीजों को ध्यान में रखिएगा कैसा कैसा हो रहा है। ओके, आगे बढ़ेंगे। कितने पॉइंट हो गए? एक दो तीन, ये चार पॉइंट हो गए। अगला पांचवा पॉइंट है, अब गोरखाओं ने कुली बेगार के लिए एक सेना बनाई थी जिसका नाम था खच्चर सेना। ये मैं तुम्हें पहले भी पढ़ा चुका हूं अंग्रेजों में। तो कुली बेगार के लिए अब खच्चर सेना का निर्माण हुआ था। अब खच्चर सेना का निर्माण कब हुआ था? 1822 में हुआ था खच्चर सेना का निर्माण। और किसके द्वारा किया गया था? जॉर्ज विलियम ट्रेल। ये हमारे कुमाऊं कमिश्नरेट ट्रेल। और खच्चर सेना का अगर बोलेंगे विचार किसका था, खच्चर सेना का आइडिया किसका था, तो यहाँ पे एक नाम आता मिस्टर ग्लीन का था। मिस्टर ग्लीन का ये विचार था। क्या समझ में आता है? अभी तक अंग्रेजों का सामान लेने हम पैदल पैदल आ रहे थे, मुंडी में रख के उनका सामान ढो रहे थे, फिर एक गांव से दूसरे गांव में अंग्रेजों का सामान ढो रहे थे, है कि नहीं है? तो अंग्रेजों ने हमारी मदद करने के लिए जॉर्ज विलियम ट्रेल ने किसके कहने पर? मिस्टर ग्लीन के कहने पर। तो मिस्टर ग्लीन ने इंडियन लोगों की मदद करने के लिए क्या बोला कि सर जब काम इन्होंने करना है तो ये अपने सर में सामान ढो रहे हैं, इनको देख के दया आ रही है, इससे बड़े हर गांव को चार चार घोड़े अलाउ कर देते। अब जैसे मेरे गांव को चार सरकारी घोड़े मिल गए और अब अंग्रेज हमारे गांव में आएगा तो फिक्स हो गया था कि घोड़े में तो लाना उसका सामान, तो फिर भी लोग घोड़े में सामान ले आते थे। अभी तक तो मुंडी में लाना पड़ता था सामान, अब गिरा दिया, तोड़ दिया, फोड़ दिया तो मार अलग पड़ेगी। तो सरकार ने गांव-गांव में घोड़े अलाउ कर दिए। अब कोई अंग्रेज अधिकारी जाएगा, अंग्रेज टूरिस्ट आएगा तो उसका सामान किस में लाएंगे? घोड़े में लाएंगे। तो गांव वालों को ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती थी ना घोड़े में सामान लाने में, तो फिर ईजिली पड़ गया था। समझ में आई आपकी बात है? तो ध्यान में रखिएगा। तो इसीलिए खच्चर सेना बनाई। तो क्वेश्चन आएगा खच्चर सेना कब बनी? तो भाई खच्चर सेना 1822 में बनी। खच्चर सेना किस कुमाऊं कमिश्नर ने बनाई थी? तो जॉर्ज विलियम ट्रेल ने बनाई थी। और जॉर्ज विलियम ट्रेल ने किसके कहने पे बनाई थी? तो मैंने आपको मिस्टर गिलिन के कहने पे बनाई थी। पांच के बाद छठवां पॉइंट लिखेंगे, 1822 हो गया, नई डेट लिखेंगे 1840। अगला ईयर है हमारे पास 1840। 1840 में कुली बेगार प्रथा के लेने हिसाब से क्या हुआ वो देखते हैं। तो लोहाघाट छावनी थी, लोहाघाट छावनी, लोहाघाट कहां पड़ता है? चंपावत में लोहाघाट छावनी। आर्मी कैंप रहा होगा दैट टाइम लोहाघाट में, 1840 बहुत पुरानी बात है। लोहाघाट छावनी में राशन पहुंचाने से पहुंचाने का विरोध। तो लोहाघाट छावनी में आर्मी एरिया में गांव वालों ने कुली बेगार न करने का विरोध किया या गांव वालों ने राशन पहुंचाना या उत्पाद देना बंद कर दिया। अभी तक क्या होता था, मैं अगर देखूं अपने यहाँ का एग्जाम्पल दूं समझाने के लिए, हमारा यहाँ पे गढ़वाल राइफल का रेजिमेंट, जहाँ मेरा गांव है, मेरा गांव भी लैंसडाउन में, तो लैंसडाउन में आर्मी कैंप है। अब लैंसडाउन में तो जंगल जंगल है, पहाड़ पहाड़ है, उस जंगल पहाड़ों में खेतीबाड़ी इतनी ज़्यादा है नहीं। उस समय जो अंग्रेजों की फौज में भर्ती होते थे वो रहते थे पहाड़ों में, तो अंग्रेज उनको खाना कहाँ से खिलाएंगे जब वहाँ खेतीबाड़ी है नहीं, आटा चावल कहाँ से लाएंगे। तो लैंसडाउन के नीचे एक शहर है जिसका नाम है कोटद्वार। और कोटद्वार को कुछ मायनों में भाबर भी कहते हैं। और भाबर उस क्षेत्र को कहते हैं जो नदियों का मैदानी भाग होता है, भाबर कहलाता है। और इन नदियों के किनारे किनारे क्या होता था, दाल चावल ठीक ठाक लेवल पे होता है, धान वगैरह लगाते हैं नदियों के किनारे। तो अंग्रेज कोटद्वार से सामान लेके जाते थे अपने सैनिकों के लिए, यहाँ से वसूल के। तो ऐसे ही लोहाघाट वाले एरिया में जो फौजी रहे होंगे तो उनके लिए राशन जाता था गांव के लोगों से, गांव के खेतों से। तो अंग्रेजों ने रूल बना दिया था कि गांव वाले खेतीबाड़ी भी करेंगे और गांव वाले अपनी खेतीबाड़ी के अनुसार अंग्रेजी हेडक्वार्टर में राशन पहुंचाएंगे, मतलब दाल चावल पहुंचाएंगे फौजियों के लिए। तो गांव वाले अपना मेहनत का राशन देते भी थे उन्हें, मगर अंग्रेजों ने क्या किया, अब राशन लेने भी नहीं आ रहे कि राशन लेने देने भी तुम नहीं आना है भाई, खेती भी करूं मैं, आटा दाल चावल भी उगाऊं मैं, अब बाद में देने भी आ जाऊं तुझे तेरे घर किले का। तो वहां के लोगों ने सबसे पहले विरोध किया था कि भाई एक तो हम राशन पानी तुम्हें दे भी रहे, तुम लेने भी नहीं आ रहे, तुम मत ले जाओ, ना खाओ कभी ना, ठीक है। अगर क्वेश्चन आएगा कि लोहाघाट छावनी में आ, कुली बेगार का विरोध कब हुआ, तो लोहाघाट छावनी में कुली बेगार का विरोध कब हो गया, 1840 में। और कुली बेगार का विरोध किस लेवल पे हुआ कि भाई हम तुम्हें राशन पानी नहीं देंगे, लेना है तो लेने आओ, अदरवाइज रहने दो, हम नहीं दे रहे तुम्हें राशन पानी, भले तुम मार ही दो। तो इस प्रकार से कोई क्वेश्चन बनेगा तो भी आप देख सकते हैं क्या क्या हुआ और क्या क्या नहीं हुआ है। इसके बाद नई डेट लिखते हैं, सातवीं डेट। सातवीं डेट है आपकी अठारह सौ तिरानवे में। अठारह सौ तिरानवे में क्या हुआ कुली बेगार से संबंधित कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ। हर साल कांग्रेस का अधिवेशन होते थे, तो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ लाहौर अधिवेशन। कांग्रेस के हर साल अधिवेशन होते थे। अठारह सौ तिरानवे में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ लाहौर में। और जब अधिवेशन हुआ तो कोई ना कोई इसके अध्यक्ष बनेंगे, तो इसके अध्यक्ष का नाम था दादा भाई नौरोजी। इसके अध्यक्ष का नाम क्या था जी दोस्त? दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष का नाम था। और ये दादा भाई नौरोजी है ना जो, ये दादा भाई नौरोजी है ना जो, इन दादा भाई नौरोजी ने इसी कांग्रेस की अध्यक्षता में, और सॉरी इसी कांग्रेस के अधिवेशन में पूरे देश बड़े लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे, देखो अगर हम उत्तराखंड में किसी लेवल की चीज की मांग कर रहे हैं और वही मुद्दा सेंट्रल लेवल पे कोई नेता उठा दे तो वो मुद्दा हाईलाइटेड हो जाता है ना देश में भी यार।
तो ऐसी ये कुली बेगार के खिलाफ सेंट्रल लेवल पे कांग्रेस के अध्यक्ष दादा भाई नेहरू जी ने, इसी दादा भाई नेहरू जी को grand old man of India भी कहते हैं। इनको क्या बोलते हैं? भारत का बृहद पुरुष, grand old man of India, Bharat का बृहद पुरुष किसे कहा जाता है? इन्हीं को कहा जाता है। इन्हें भारत की आशा भी कहा जाता है, होप ऑफ इंडिया भी इन्हीं को कहा जाता है। अब भारत में पहली बार प्रति व्यक्ति आय, ये एक्स्ट्रा फैक्टर है जो इन्हें उतार लीजिएगा, प्रति व्यक्ति आय पर इनकम कैपिटल सबसे पहले इन्हीं के द्वारा निर्धारित की गई थी, वो भी बीस रुपए पर व्यक्ति, पर पर्सन। इन्होंने जब इन्होंने पर व्यक्ति इनकम निकाली थी भारत की, तो उस समय भारत का एक व्यक्ति बीस रुपए कमाता था, अभी वो लाखों करोड़ों में आता है। तो छोड़ो वो बात, दादा भाई नेहरू जी को भारत का वृद्ध पुरुष, grand old man of India भी कहा जाता है, भारत की आशा होप ऑफ इंडिया भी इन्हीं को कहा जाता है। और सबसे पहले भारत की प्रति व्यक्ति आय किसके द्वारा निर्धारित की गई थी? दादा भाई नेहरू जी द्वारा। और भारत में जब पहली बार प्रति व्यक्ति आय निर्धारित की गई थी तो भारत में प्रति व्यक्ति आय कितनी निकल के आई थी? वो निकल के आई थी बीस रुपए पर व्यक्ति, ध्यान रखना। तो अठारह सौ तिरानवे में लाहौर अधिवेशन में दादा भाई नेहरू जी ने कुली बेगार प्रथा, मैं कुली बेगार को के भी लिखूंगा, ठीक है, कुली बेगार प्रथा का विरोध प्रस्ताव पास किया था, विरोध प्रस्ताव रखा था। सेंटर गवर्नमेंट द्वारा भी अंग्रेजों के सम्मुख कुली बेगार प्रथा का विरोध प्रस्ताव रखा था कि अरे गलत काम करवाते हैं अंग्रेज हमसे, ऐसा राजा महाराजाओं के टाइम पे भी होता था, अंग्रेज भी यही कर रहे, तो ये तो गलत बात है। तो देखो कांग्रेस के किस अधिवेशन में कुली बेगार प्रथा के खिलाफ विरोध प्रस्ताव पास हुआ था? तो अठारह सौ तिरानवे के अधिवेशन में। अठारह सौ तिरानवे का अधिवेशन कहाँ हुआ था? लाहौर में हो रहा था। और कौन उसके अध्यक्ष थे? दादा भाई नेहरू जी थे। लाइन से चलेंगे, किस साल क्या हो रहा है, हर एक मुद्दे को समझो। अगर समझ में नहीं आ रहा तो मुझे बताओ कि समझ में सर ये समझ में नहीं आ रहा, इस बात को समझाइए। अठारह सौ तिरानवे के बाद आप डेट लिखेंगे उन्नीस सौ तीन, बड़ा इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ तीन में हमारे देश में वायसराय कौन है? ठीक है, हमारे देश में गवर्नर जनरल या वायसराय कौन है? तो इस समय हमारे देश में गवर्नर जनरल है लॉर्ड कर्जन, क्योंकि इसी लॉर्ड कर्जन ने उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन भी किया था। तो उन्नीस सौ तीन, अठारह सौ निन्यानवे से लेके इसका टाइम पीरियड लिखी देता हूं मैं, अठारह सौ निन्यानवे से लेके अठारह निन्यानवे से लेके उन्नीस सौ पाँच तक यही भारत का क्या था? गवर्नर जनरल था। तो अठारह सौ तीन में लॉर्ड कर्जन ने उत्तराखंड की यात्रा करी थी, उत्तराखंड की यात्रा पे आ गया था। अब सपोज करो उत्तराखंड वाले लोग रिलेट करो इन चीजों को, रिलेट करके ही तुम याद करोगे, कितना याद करोगे, क्या क्या जी याद करोगे, तब तक चीजों को तुम जोड़ोगे नहीं, रिलेट नहीं करोगे, कहानियां माइंड में नहीं फिक्स करोगे, बात नहीं बनेगी। और एक बार हमसे पढ़ लो, तुम्हें जिंदगी में दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये गारंटी है।
जिस टॉपिक को एक बार मैं पढ़ा दूं उसको तमीज से प्यार से एक बार सुन लो कि ये बंदा कह क्या रहा है, उसको अच्छे से अपनी नोटबुक में नोट करो और एक दो बार रिवीजन करो। हफ्ते महीने दो महीने में एक बार दोबारा उन चीज़ों को पढ़ लो। जब रिवीजन करोगे तो चीज़ें दोबारा रिकॉल हो जाएगी, आपको फिर कुछ करने की जरूरत नहीं, गारंटी बता रहा हूँ याद हो जाएगा। जब चीज़ें याद होंगी तो एग्जाम में भी सेम आती है तो एग्जाम में भी आदमी कर देगा। अगर चीज़ें याद नहीं होंगी तो दिक्कत होगी। और एग्जाम में हमेशा हर एक बंदा जिनका सिलेक्शन भी हो गया वो भी हर एक ये होता है कि दो चार क्वेश्चन हम आते आते गलत कर देते हैं, और वह इसीलिए कि हमने उसका रिवीजन नहीं किया। हमें आता तो था बट हमने गलत कर दिया क्योंकि एट द लास्ट मोमेंट में हम उसे भूल गए क्योंकि हमने उसका रिवीजन नहीं किया। समझ में आया होगा। तो लॉर्ड कर्जन ने उत्तराखंड की यात्रा कब करी? 1903। बेसिक सी बात है। हम किसी चीज की डिमांड कर रहे हैं पुष्कर सिंह धामी से, अब पुष्कर सिंह धामी तो सुन ही नहीं रहा है और अचानक से खबर आई कि मोदी जी कोटद्वार आ गए, तो भाई मैं मोदी जी से बोल दूंगा कि भाई तू ही कर दे इसको सॉल्व, क्योंकि सबसे सुपीरियर तो मोदी जी है। तो हम यहाँ कुमाऊं कमिश्नरों को या अलाना फुलाना लोगों को बोले थे कुली बेगार बंद करो बंद करो बंद करो, बट भाई देश का गवर्नर जनरल ही उत्तराखंड आ गया, तो उत्तराखंड वालों ने इस मौके को नहीं छोड़ा, इससे कुली बेगार प्रथा को बंद कराने की बात करी। तो उत्तराखंड की यात्रा पे गया और इस समय ये पहुंचा था अल्मोड़ा, उत्तराखंड की यात्रा में अल्मोड़ा। और अल्मोड़ा के कौन से गांव में? खवियाड़ी गांव में। खवियाड़ी गांव। अल्मोड़ा के लिए मेरे दिल से रिस्पेक्ट है। मैं जब भी उत्तराखंड की हिस्ट्री पढ़ता हूं तो इस अल्मोड़ा का नाम टाइम टू टाइम आता है। आपको कल परसों भी आंदोलन पढ़ाए थे तो अल्मोड़ा का हर जगह में जिक्र है। और ये नॉर्मल क्वेश्चन एग्जाम में भी आता है कि स्वतंत्रता संग्राम आंदोलनों में सबसे ज्यादा योगदान किसका? अल्मोड़ा का। हर कोई व्यक्ति अल्मोड़ा का ही था जो खतरनाक लीडर था। ऐसा नहीं कहता कि उत्तराखंड के और जिलों का योगदान नहीं है, बट बेसिकली अल्मोड़ा का योगदान देखा जाए तो काफी है। हर जगह में अल्मोड़ा बार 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 आता रहता है, ठीक है। तो आप अगर अल्मोड़ा से हैं तो आप खुशनसीब हैं कि आपके जो पूर्वज थे वो काफी तकड़े थे। तो अल्मोड़ा <clears throat> खवियाड़ी गांव ये पहुंचा होगा और यहाँ पे कुली बेगार, मैं दोबारा से के भी लिखूंगा, कुली बेगार को बंद करने की मांग की थी, बंद करने की, की मांग। तो नॉर्मल से क्या क्वेश्चन बन सकता है कि लॉर्ड कर्जन उत्तराखंड की यात्रा पे कब आए? 1903 में। लॉर्ड कर्जन का शासनकाल क्या है वो मैंने लिख दिया, वो नॉर्मल जी का क्वेश्चन है। उत्तराखंड की यात्रा पे कहाँ आए थे? अल्मोड़ा, पूरा उत्तराखंड ही घूमा था। और अल्मोड़ा के खवियाड़ी गांव में गांव वालों ने इससे क्या बोला था कि कुली बेगार बंद कर दो मालिक। तो लॉर्ड कर्जन से कुली बेगार बंद करने की मांग कब की गई, कहाँ की गई, अगर आपसे पूछेंगे तो वो आप बता दोगे। और अगर ये पूछा जाएगा किसने करी, कोई ना कोई तो आदमी होगा, तो उनका नाम है गौरी दत्त बिष्ट। एक नाम आता है पढ़ने में और वो नाम आता है गौरी दत्त बिष्ट जी। तो अगर क्वेश्चन आएगा कुली बेगार प्रथा को बंद करने की डिमांड हमने लॉर्ड कर्जन से कब करी, 1903 में। और नॉर्मल क्वेश्चन आएगा कि लॉर्ड कर्जन उत्तराखंड की यात्रा पर कब आए, ऑल्सो 1903 में। और क्या क्या सिस्टम था वो मैंने बता दिया, गौरी दत्त बिष्ट। लॉर्ड कर्जन जब मैं तुम्हें पढ़ा ही रहा हूँ तो एक्स्ट्रा फैक्ट हमेशा एज यूजुअल मैं लिखाता हूँ। उत्तराखंड में एक दर्रा भी है, कर्जन पास।
जिस दर्रे से ये गया होगा, उत्तराखंड में एक दर्रा ये भी है ट्रेल पास। तो ट्रेल पास तो मैं आपको ऑलरेडी बता भी चुका हूं, जिसको नहीं पता वो लिख लीजिएगा। बागेश्वर टू पिथौरागढ़, ये कौन सा दर्रा है? ट्रेल पास दर्रा। वहां से जॉर्ज विलियम ट्रेल गुजरे थे मलक सिंह बूढ़ा के साथ। और जहां से करजन गुजरा था उस दर्रे का नाम, उस जगह का नाम पड़ गया करजन पास। तो अगर क्वेश्चन आएगा करजन पास कहाँ है, तो करजन पास है चमोली में, जोशीमठ वाले एरिया में करजन पास चमोली में, ये ध्यान में रखिएगा। तो करजन पास चमोली और ट्रेल पास बागेश्वर टू पिथौरागढ़, ये ध्यान रखिएगा, एक्स्ट्रा फैक्ट है। करजन महोदय कब आए? तीन में आए। कहाँ? खव्याड़ी गांव अल्मोड़ा में। मांग करी किसने करी, ये समथिंग मैंने आपको ऑलरेडी लिखा चुका हूं, तो उम्मीद करता हूं याद हो गया होगा। आगे बढ़े, 1903 के बाद एक डेट आएगी 1904। 1904 में यह मुद्दा हाईकोर्ट तक चला गया था और उस समय नैनीताल हाईकोर्ट तो था नहीं हमारा, इलाहाबाद तो हम कहाँ थे, यूपी में थे, तो इलाहाबाद ही था। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने, क्योंकि हम तो उस समय गुलाम ये देखो आजाद भी नहीं हुए, ने भी कुली बेगार प्रथा को अवैध घोषित किया था। उस समय के जो भी लोग रहे होंगे उत्तराखंड या भारत के सीनियर सिटीजन जिनके अंग्रेजों के सामने कुछ चलती रही होगी, तो वो इस मुद्दे को लेकर कोर्ट में चले गए कि भाई कोर्ट महोदय अभी भी कोई भी मुद्दा फंसता है, कोई भी मुद्दा विवादित होता है, तो हम कोर्ट के पास ही जाते हैं, महामहिम के पास, कि भाई बताओ जी क्या मुद्दा है, आप ये फैसला लीजिए। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी जब इसकी रेकी करी होगी तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी बोला कि यार नहीं, ये वाकई में गलत है। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी कुली बेगार प्रथा को क्या करा दिया था, बंद करा दिया था कि ये चीजें तो गलत हो रही है, ये चीजें नहीं होनी चाहिए। ओके, तो मुझे लगता है आज वाली क्लास इतना इनफ है और आज की क्लास आपको समझ में भी आई होगी कि क्या है क्या नहीं है। आज हमने स्टार्टिंग में करंट अफेयर को हल्का सा डिस्कस किया, दो तीन फैक्ट वो जरूरी था। आप एक कॉपी बना लीजिएगा अलग से, उसमें करंट अफेयर को रोज लिखिएगा, रोज आपको दो चार फैक्ट करंट अफेयर के बताऊंगा। हाँ, उत्तराखंड के करंट अफेयर के लिए मैं स्पेशल टॉपिक में वीडियो बनाऊंगा। ओके डन। दूसरी चीज क्या कहना चाह रहा था मैं, दूसरी चीज ये थी कि कुली बेगार प्रथा कितने प्रकार की थी, कौन कौन क्या क्या होता था। कुली बरदास पेपर में आ चुका है वो हो गया। कुली बेगार प्रथा को किसने क्या क्या बोला वो हो चुका है। कुली बेगार प्रथा का विरोध शुरू हो गया, गोरखाओं ने क्या किया वो शुरू हो चुका है। और डेट पढ़ते पढ़ते हम 1904 तक आ चुके हैं। अब 1921 में कुली बेगार प्रथा क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। तो इससे आगे की कहानी हम कल वाली या नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रिवीजन करते रहेगा। धन्यवाद। और प्लीज़ यहाँ तक अगर आधा एक घंटा मुझे दे दिया है तो वीडियो को थोड़ा एक दो दोस्तों को तो शेयर कर दो। आपके एक दो दोस्त भी तैयारी तो जरूर कर रहे होंगे, तो उनको वीडियो को शेयर कर दो, क्या पता अगर उनको भी मेरी वीडियो पसंद आए जैसे आपको आ रही है। तो मिलते हैं, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।